अपना नाम बताएं।
नाज परवीन।
नाज परवीन जी ये कह रहे हैं कि महिलाएं सुरक्षित हो गई हैं, तो सच में मोदी जी की वजह से दस साल में यहाँ पर व्यवस्था बदल गई?
जी सही बोल रहे हैं। जी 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 पहले जो है लड़की जो है सात एकदम छह बजे के बाद घर से नहीं निकलती थी, अभी जो है निकलती है ग्यारह बजे रात तक लड़की जो है काम करके घर अपना वापस आती है।
हाँ।
हाँ, और मोदी जी बहुत किए हैं, जो गली गली के रोड भी बनाए हैं और अच्छे अच्छे ही सब कुछ अच्छा ही कर रहे हैं।
लेकिन कुछ लोग तो ये भी कहते हैं ना कि ये तो सिर्फ हिंदुओं हिंदुओं की सरकार,
कुछ लोग तो नहीं नहीं, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं, सबकी सरकार है।
कह रहे मुस्लिम जो है, मुस्लिम समुदाय के लोग तो बीजेपी के साथ जाएंगे ही नहीं।
नहीं नहीं, हम लोग हैं बीजेपी के साथ। कौन बोलता है कि हर हर मुस्लिम है बीजेपी के साथ।
क्यों है
बार बार मोदी सरकार, हाँ, आपकी बार चार सौ पार।
बार बार मोदी सरकार, लेकिन मुस्लिम क्यों है? अब की बार चार सौ बार, तो ये नारा आप लोगों को अच्छा लग रहा है, लेकिन एक धारणा है कि मुस्लिम समुदाय के जो लोग हैं वो देते नहीं है, बहुत कम, थोड़े दो चार उंगली पर गिने हुए लोग जो हैं वो बीजेपी के साथ जाते
जी जी अच्छा लग रहा है। नहीं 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 नहीं, ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है, सबके दिल में है मोदी जी।
हैं। क्या नाम है भाई साहब आपका?
मोहम्मद रिजवान अंसारी।
रिजवान भाई, इधर ये लोग तारीफ कर रहे हैं कि दस साल में बहुत बढ़िया काम हुआ है, मोदी जी ही चाहिए, आपको भी ऐसा लग रहा है?
नहीं, हमारा तो कोई काम नहीं हुआ है, काम नहीं हुआ कोई।
है? आपका काम नहीं हुआ है?
जी नहीं।
आप नाराज हैं?
जी न इंदिरा आवास मिला, न राशन मिला, न कुछ।
अच्छा, तो ये कैसे हो गया?
जी।
उधर वो कह रही हैं कि सब कुछ मिला है, ये कह रहे हैं कि दस साल में सब कुछ हुआ है।
सबके साथ कोई ना कोई प्रॉब्लम है, हमारे साथ जो प्रॉब्लम है हम बता दिए।
अच्छा, तो आपको क्या लग रहा है कि मोदी जी फिर से आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए?
आना चाहिए और हमारा काम होना चाहिए।
अच्छा, तो आपको लगता है कि अगर मोदी जी के बदले राहुल जी या कोई दूसरे प्रधानमंत्री देश के बन जाते हैं, तेजस्वी जी बन जाते हैं, अखिलेश जी बन जाते हैं, ममता दीदी बन जाती हैं, तो ज्यादा अच्छा रहेगा,
जी। जी। नहीं, मोदी बन जाएगा तो फिर काम हमारा आ जाएगा, काम होगा।
काम होगा?
जी।
तो मोदी पर इतना विश्वास है, लेकिन अभी काम नहीं हुआ है।
जी जी। नहीं हुआ, अब हो जाएगा, इस बार जीतेगा तो।
इस बार जीतेगा, इस बार जिता देंगे।
हाँ जी जी जीता देंगे,
तो अभी कह रहे काम ही नहीं हुआ तो जीता कह रहे हैं,
भरोसा है, इस बार काम जीतने के बाद काम हो जाएगा।
भरोसा है।
जी।
क्या नाम है आपका?
मोहम्मद दानिश।
दानिश भाई, क्या है इस बार चौबीस में फिर से मोदी सरकार या कोई दूसरी सरकार?
मोदी सरकार है, 400 का पार है, विकास बोल रहा है। पूर्णिया में मेडिकल कॉलेज है, आप यहाँ से थोड़ा कैमरा इधर घुमाइएगा तो कृषि महाविद्यालय आपको नजर आएंगे, बहुत बड़ा बने हैं, विकास हुआ है, चमुखी विकास। जहाँ पर कच्ची रोड हुआ करता था, पक्की रोड है। जो एक केबल का तार देख रहे हैं बिजली का, ये मोदी जी का रीजन में हुआ है। हर एक जगह सुविधा है, सब चीज का सरकारी सुविधा मिला है, सुविधा में कोई कमी नहीं है। चमुखी विकास हुए सभी जात धर्म का उठ के, इसलिए कि हम लोग इस बार सभी क्योंकि जितना बिरादरी के लोग हैं हम लोग सब वोट देंगे अभी मोदी जी का और संतोष कुशवाहा जी का। इस बार फिर से भेजेंगे हम लोग यहाँ से जिता कर जी।
फिर से जिता कर भेज देंगे। लेकिन बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि मुस्लिम समाज जो है नाराज है।
न, वो सब ठेकेदार हैं जिसका रोजी रोटी है, किसी पार्टी का वो कैडर है, वही सब बोल रहे हैं, वोटर नहीं बोल रहे हैं, वोटर नहीं बोल रहा।
हाँ, वोटर नहीं बोल रहे हैं।
वोटर
ओवैसी जी का कितना असर यहाँ पर होगा? है?
ओवैसी का वोटर यहाँ नहीं है।
हा?
ओवैसी का यहाँ न नेता है न कोई वोटर है,
ओवैसी का वोटर नहीं है नेता।
लेकिन ओवैसी जी इस बार ग्यारह सीट पर Bihar में चुनाव लड़ रहे हैं।
ना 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 कुछ तो हमारा यहाँ कुछ नहीं है लेकिन उसका ओवैसी नहीं पसंद नहीं करते हैं।
आप लोग ओवैसी जी को पसंद नहीं करते हैं?
वो तो नेता नहीं है।
हम लोग का नेता नहीं है, वो चुनाव में सिर्फ आते हैं, चुनाव में आते हैं वो अपना।
अच्छा, लेकिन वो तो कहते हैं कि वो मुसलमानों के नेता हैं।
हाँ, नहीं मुसलमानों में
मुसलमानों को नेता है लेकिन हम लोग देखे नहीं आज तक हमारे इसमें Bihar में।
न उसका जिला अध्यक्ष।
देखिए, मोदी सरकार ठीक है और देश आज़ाद होने के बाद कांग्रेस का शासन रहा केंद्र में, लेकिन मोदी जी ने जो किया वो सभी के लिए किया है। अब अपना जो है अपना अपना सोच है आदमी का, कुछ बिकाऊ आदमी होता है, हम लोग बिकाऊ नहीं है। फिर से हम चाहते हैं कि मोदी सरकार फिर से बने और सबका जीतेंगे और सबका विकास कर रहे हैं और करेंगे।
जीतेंगे वही।
कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा अभी जो एक माहौल बन गया है देश में, जिसकी वजह से बंटवारा हो, ध्रुवीकरण हो गया है हिंदू मुसलमान में, वो है अभी जो सीए आया है, नागरिकता देने का जो बिल आया है।
जी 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 जी, नागरिकता बिल है तो ठीक है, वो अच्छा कानून है, वो अच्छा कानून की पास किया है।
ठेकेदार सब यहाँ धमका रहे हैं लोग को
वो ठेकेदार सब धमका रहा है कि ये करेगा वो करेगा, निकाल देगा, खदेड़ देगा, ये सब।
आप लोगों को नहीं डर लग रहा है कि हमारी नागरिकता चली जाएगी?
नहीं, हमको डर नहीं है, हम तो बिल्कुल हम सही जगह पर, हमको डर क्या है, हम इंडियन है, इंडियन ही रहेंगे, हमको डर नहीं है।
ना।
जो फर्जी है उसको डर है, हमको डर नहीं है। हम सही जगह पर हैं इसलिए हमको डर नहीं है।
ठीक है, सरकार भी बार बार ये समझाती है कि सीए जो है वो नागरिकता देने के कानून है, इससे किसी की नागरिकता जाएगी नहीं। लेकिन एक भ्रम भी बनाया गया, एक ऐसा एजेंडा चलाया गया कि भाई साहब इससे तो मुसलमानों की नागरिकता चली जाएगी या फिर जो बाहर के मुसलमान हैं उनको नागरिकता ना मिल पाए, इसलिए ऐसा कानून बनाया जा रहा है। आपका क्या नाम है?
मेरा नाम मोहम्मद अशरफ अंसारी।
मोहम्मद जी, आप क्या करते हैं?
हम अभी स्टूडेंट है, पढ़ाई करते हैं।
कौन सी क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं?
अभी ग्रेजुएट थर्ड ईयर।
अभी तो इसका मतलब आप युवा हैं, मेरे ख्याल से पहली या दूसरी बार ही वोट डालेंगे। पहली बार
ये मेरी प्रधानमंत्री वाली ये पहली है लोकसभा।
लोकसभा का चुनाव में पहली बार वोट डाल रहे हैं, तो कौन है आपकी पसंद?
मेरे मोदी सरकार।
मोदी सरकार। क्यों है मोदी सरकार आपकी पसंद?
मोदी सरकार काम किए हुए हैं, जैसे अभी रोड बना रहा है, गली गली।
हाँ। हम्म
हम लोग जब पहले पढ़ने जाते थे तो सड़क पे एक भी लाइट नहीं रहता था, अब अभी सुविधा है, लाइट की सुविधा है, एजुकेशन पे अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म कह रहे लेकिन ये तो मुस्लिम विरोधी सरकार है।
कोई मुस्लिम विरोधी सरकार नहीं, सरकार सबकी होती है। सरकार कोई एक धर्म के लिए काम नहीं करती है, सरकार सभी धर्म के लिए काम करती है।
दस साल मोदी सरकार आपने देखा, इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी, तो आप लोगों को वो कांग्रेस वाली सरकार ज्यादा अच्छी लग रही थी या ये मोदी वाली सरकार ज्यादा अच्छी लग रही है?
ठीक है, मोदी अभी काम चलने के लिए, पहले भी जो था वो काम सही नहीं किया था, अभी जो ये है दस साल से तो सब खुश है, सब दस भाई, उसमें हम भी खुश है।
हम्म हाँ। ऊपर ऊपर वाले मन से आप खुश लग रहे हैं।
अभी राशन कार्ड नहीं बना इसीलिए थोड़ा दिक्कत है।
हाँ।
उसी बात में कुछ तो कोई बात है, लेकिन खोल कर भी बोलेंगे मोदी सरकार आएगा बना देगा, तो हम गारंटी से नहीं कह सकते हैं जो हो जाएगा।
हाँ। हाँ।
इतना दिन से नहीं हुआ, नहीं किए, नहीं बना पाए, आगे चल के अगर सरकार बदलेगा तो काम होगा कि वो रहेगा तो काम होगा, दूसरा जगह में
हाँ। आप लोगों को ज्यादा कांग्रेस मुझे लगता है कि या फिर जो आरजेडी की पार्टी है, है लालू जी वाली, ये सब आप लोगों को थोड़ा अच्छा लगता है कि ये सब रहते हैं तो थोड़ा बढ़िया रहता है। अब हाँ?
बढ़िया लगता है।
हाँ? बढ़िया लगता है कि नहीं लगता है?
ठीक है, सब अपने जगह में सब ठीक है।
क्या लग रहा है आप लोगों को? लग रहा है कि यही सरकार अच्छी है या आप लोगों को लग रहा है कि नहीं, राहुल गांधी कांग्रेस वाली सरकार आए फिर से देश में या दूसरा जो गठबंधन वाली सरकार है तो वो ठीक होगा?
ना, यही सरकार ठीक है, मोदी जी ठीक है,
हाँ? क्यों?
काम कर रहे हैं थोड़ा।
क्या काम हुआ है और आपको क्या मिला है?
हम लोग को क्या मिलेगा? गरीब आदमी को कुछ नहीं मिलता है, सिर्फ राशन दे करके और गैस दे करके, आवास योजना दे करके, बस इतने ही में जो है क्लोज करके रखे हुए हैं, मुट्ठी बंद करके, मुट्ठी बंद कर करके, और कुछ नहीं है। गरीब का कोई इज्जत नहीं है, गरीब का कोई इज्जत नहीं है।
हम्म। ए, हाय हाय क्या क्या कर रहे हैं? हाँ।
गरीब का अगर इज्जत दे तो गरीब चाहे, गरीब का कोई इज्जत नहीं है।
आ, एक एक सेकंड रुक जाइए, एक सेकंड रुक जाइए। देखिए सबको बोलने दीजिए अपने अपने हिसाब से। आपको लग रहा है कि ये सरकार से बढ़िया होगा कि कांग्रेस की सरकार आ जाए या गठबंधन वाली सरकार आ जाए?
नहीं, अभी फिलहाल जो है अभी मोदी जी सही है। हाँ, 2004 से जो है जब से मोदी जी बने हैं तब से ठीक है।
चौदह से।
14 से।
राहुल गांधी के बारे में क्या सोचते हैं?
उनके बारे में क्या सोचेंगे, उनके बारे में कुछ नहीं सोच, नहीं नहीं, कुछ नहीं, उनका तो है ही नहीं यहाँ,
उनको सुनते नहीं आप लोग? हाँ? ओवैसी जी को? उनको भी नहीं सुनते?
लड़ाने के लिए काम करते हैं।
उनका तो यहाँ है ही नहीं, सबको लड़ा लड़ा करके जो है बर्बाद करके रखे हुए हैं।
धर्म के ठेका
अच्छा।
हाँ, धर्म का ठेका ले हुए हैं।
लेके एक दूसरे को लड़ा रहे हैं।
और तेजस्वी जी, लालू जी,
वो सबका तो शकल नहीं देखे, वो सबका तो शकल नहीं देखे, शकल नहीं देखे।
हाँ? शक्लें नहीं देखे कभी? तो देखिए बिहार में रह के कह रहे हैं कि शक्लें नहीं देखे। क्या नाम है वो आपका?
मोहम्मद कौसर अंसारी।
क्या करते हैं आप?
पढ़ाई।
पढ़ाई कर रहे हैं?
जी।
तो क्या इस बार पहली बार वोट डालने जा रहे हैं?
जी जी।
हाँ? कौन है आपकी पसंद और क्यों?
मोदी जी, क्योंकि वो सबका विकास करते हैं।